Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 21 मार्च 2022 है। तो चलिए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। आगे बढ़ने से पहले अच्छा कुछ बातें टेस्ट सीरीज के बारे में कर लेते हैं। टेस्ट सीरीज आपको सॉल्व करना है, होपफुली आपने इसको सॉल्व करना स्टार्ट कर दिया होगा और नहीं किया है तो जल्द से जल्द उसे शुरू कर दीजिए। टेस्ट सीरीज के बारे में कुछ बातें मैं आपको बताना चाह रहा था, जैसे कि अगर आप थोड़ा सा एनालाइज करेंगे पिछले 3-4 सालों का पेपर, ग्रेड टू के क्वेश्चंस कहीं से भी आ जा रहे हैं। इन that case कई बार ऐसा होता है कि जो क्वेश्चंस आए हुए हैं वो आपके पढ़े हुए हिस्से से नहीं आए होते हैं, लेकिन फिर भी कट ऑफ तो जाती ही है और वो आपको मीट भी करना होता है। यहाँ पर आप एक काम कर सकते हैं, एक्चुअली में अगर आपको क्वेश्चंस नहीं भी आ रहे हैं तो आपको टेस्ट पेपर सॉल्व करने का या क्वेश्चन सॉल्व करने का जो एक्सपीरियंस है वो उन क्वेश्चंस को भी सॉल्व करवा देता है, सही करवा देता है, जिनके बारे में या तो आपको पूरी जानकारी नहीं होती या बिल्कुल नहीं होती। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका और उसका एक्सपीरियंस। वो आपको तब मिलेगा जब आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसके लिए आपको करना सिर्फ इतना है कि जब आप टेस्ट पेपर सॉल्व कर रहे हो तो कुछ क्वेश्चंस तो आ रहे होते हैं, सीधा मार्क हो जाता है, कुछ में कंफ्यूजन होती है और कुछ बिल्कुल नहीं आ रहे होते। इन that case आप उसे डायरेक्टली बिना कुछ सोचे यूँ ही मार्क ना करें, बल्कि एनालाइज करें। अगर मान लीजिए आप किसी स्टेटमेंट को सही या गलत मार्क करने वाले हैं तो सोचें कि अगर ये सही है तो क्यों सही है और गलत है तो क्यों गलत है, जो भी आप मार्क कर रहे हैं। ऐसा करने के बाद जब आप अपने आंसर को मैच करेंगे तो या तो वो आपका किया हुआ सही निकलेगा या गलत निकलेगा। अगर गलत निकला तो सोचिए आपने क्या सोचकर इसको सही मारा था और फिर ये गलत क्यों निकला। आप क्या सोचते कि आप इसे गलत मार्क करते, आपने कौन सा पॉइंट मिस किया या थिंकिंग प्रोसेस आपका क्या होता कि ये सही हो जाता। अगर आप इसे एनालाइज करते वक्त सोचेंगे, थोड़े टाइम के बाद आपको फील होगा कि क्वेश्चंस आपको जवाब देते हैं कि कौन सा आंसर सही है कौन सा नहीं है। ये एक्चुअली में एक्सपीरियंस है क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का, जो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आएगा और ये आपके कुछ क्वेश्चंस इंक्रीज कर देगा एग्जाम में जिनके बारे में आपको कम जानकारी होगी और वो आपको कट ऑफ को मीट करने में हेल्प करेगा। तो क्वेश्चन पेपर्स टेस्ट सीरीज बढ़िया से लगाइए और उनको जुडिशियसली एनालाइज करिए ताकि आप क्वेश्चन सॉल्व करने का एक्सपीरियंस अटेन कर सकें। तो ये तो हमारी बातें हो गई, टेस्ट सीरीज आपको सॉल्व करना है और कैसे सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले ये जानकारी प्रज्ञान टेस्ट सीरीज के बारे में है। ये all India UPSC mock test है, फ्री ऑनलाइन टेस्ट होते हैं। ये दो हो चुके हैं, एक 6 फरवरी को, दूसरा 13 फरवरी को। अब दो होने वाले हैं 10 अप्रैल और 15 मई को। इनके लिए तैयार रहिएगा, खुद को आप इसके लिए रजिस्टर कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। जो हमारा पहला आर्टिकल है वो किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल के बारे में है। रशिया ने ऑफिशियली इस बात को डिक्लेयर कर दिया है कि उन्होंने हाइपरसोनिक मिसाइल का इस्तेमाल किया है यूक्रेन में एक आर्म्स डिपॉट पे, जहां पे यूक्रेन के हथियार रखे गए थे। अगर देखा जाए तो नेक्स्ट जनरेशन वेपन्स का ये पहला इस्तेमाल है किसी भी कॉम्बैट में, किसी भी युद्ध में हाइपरसोनिक का फॉर the first time इस्तेमाल किया गया है, जिसे ऑफिशियली एक्सेप्ट भी किया गया है।
रशिया का ये जो न्यू किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल है, यहाँ पे किंजल का मतलब होता है डैगर, डैगर का मतलब होता है एक दो धार वाला चाकू। आप इस मिसाइल को देखिए, आपको लगेगा कि ये दो धार वाला चाकू है, दैट्स वाई इसका नाम किंजल या डैगर रखा गया है। ये न्यूक्लियर कैपेबल है, मतलब एटॉमिक वेपन्स कैरी कर सकता है। हाइपरसोनिक है, आपको पता है कि सोनिक का मतलब होता है साउंड की स्पीड। हाइपरसोनिक जो मिसाइल्स होती हैं उनकी जो स्पीड होती है वो साउंड की स्पीड से पाँच गुने से ज्यादा होती है, और इस केस में किंजल की स्पीड साउंड की स्पीड से टेन टाइम्स ज्यादा है। इतनी स्पीड से अगर कोई मिसाइल जाती है तो जो कन्वेंशनल एयर डिफेंस सिस्टम होता है उसे ट्रैक नहीं कर पाता, उसे खूब आराम से ब्रीच करके अपने टारगेट को हिट कर देते हैं। And that is the reason कि हाइपरसोनिक मिसाइल्स बहुत ही ज्यादा लीथल, बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो जाती हैं। जो मिसाइल की रेंज होती है वो पंद्रह सौ से दो हज़ार किलोमीटर की होती है अप्रॉक्स, और ये न्यूक्लियर पेलोड या फिर कन्वेंशनल पेलोड चार सौ अस्सी केजी का कैरी कर सकते हैं। हाइपरसोनिक वेपन की बात करें तो ये बहुत ही तेज नीचे उड़ने वाले और बहुत हाई मैन्यूवरिंग वाले वेपन्स होते हैं। मैन्यूवरिंग का मतलब ये होता है कि आप इनके उड़ने के दौरान इनकी दिशा को बदल सकते हैं, इससे इन्हें ट्रैक करना या हिट करना मुश्किल हो जाता है। ये बहुत ही तेजी से और खतरनाक तरीके से किसी भी डिफेंस सिस्टम को ब्रीच करते हुए टारगेट हिट कर सकते हैं। बैलिस्टिक मिसाइल्स, जहां पर उनका एक सर्टेन पाथवे होता है, इसीलिए वो ज्यादा वल्नरेबल होते हैं काउंटर करने को लेकर। हाइपरसोनिक वेपन्स कोई प्री डिटरमाइंड पाथ लेके नहीं चलते, बल्कि उनकी डेस्टिनेशन के हिसाब से उनको रास्ते में भी दूसरा रास्ता दिया जा सकता है। एंड दैट्स वाई ये ज्यादा खतरनाक भी हो जाते हैं। एक तो स्पीड और दूसरा मैन्यूवरिंग, कौन सामना कर पाएगा ऐसे मिसाइल्स का। जो टर्म हाइपरसोनिक है उसका मतलब साउंड की स्पीड से पांच गुनी ज्यादा की स्पीड से है। सेवन सिक्सटी माइल्स की स्पीड होती है, ट्वेल्व ट्वेंटी किलोमीटर्स की अप्रॉक्स। इस लिहाज से ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स होती हैं ये thirty eight hundred miles per hour की स्पीड से फ्लाई करते हैं और अपने टारगेट को हिट करते हैं। हमारा next article world happiness report twenty twenty two के बारे में है। इस संबंध में भी हाल ही में एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है। इस रिपोर्ट को हर साल पब्लिश किया जाता है United Nations Sustainable Development Solution Network. इस जानकारी को फिर से रिपीट कर रहा हूं, इसको आपको याद रखना है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को पब्लिश किया जाता है United Nations Sustainable Development Solution Network. Report and index पे हर साल एक क्वेश्चन मोरलेस आ जाता है, कोई साल अगर मिस हुआ तो हुआ, नहीं तो पूछ लिया जाता है। और कई बार साधारण क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन रिलीज करता है, कौन पब्लिश करता है। दो हज़ार बारह से ही इस रिपोर्ट को पब्लिश किया जा रहा है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को। दो की आइडियाज हैं, हम ओपिनियन सर्वे करें और पता करें कौन कितना खुश है, और कुछ की एलिमेंट्स ऑप्ट करें जिसके जरिए हम ये पता करें कि किसी व्यक्ति की वेलबींग कैसी है, किस देश में वो कितने अच्छे तरीके से रह रहा है। पैरामीटर्स में लगभग एक सौ पचास देशों को इवैल्यूएशन में लिया जाता है, जहां पे हम कुछ फैक्टर्स को संज्ञान में लेते हैं, जैसे जीडीपी पर कैपिटा इनकम क्या है, सोशल सपोर्ट कैसा मिलता है, हेल्दी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कैसी है, चॉइसेस की फ्रीडम है या नहीं है, जेनरोसिटी है कि नहीं, लोग एक दूसरे की हेल्प करते हैं कि नहीं, और करप्शन को लेकर उनका विचार क्या है, परसेप्शन क्या है। करप्शन है कि नहीं है ये तो पता करना बड़ा टफ काम हो जाएगा। लोग कैसे परसीव करते हैं, उनका करप्शन है या नहीं है। इस रिपोर्ट ने इस साल एक सौ छियालीस कंट्रीज को रैंक किया है। जीरो से टेन के बीच में रैंकिंग दी जाती है।
कौन किया टॉप? फिनलैंड पांचवी बार लगातार टॉप पर है, दूसरा नंबर डेनमार्क का है। भारत तीन अंकों की उछाल लेते हुए 136 रैंक पर आया है। पिछले साल हमारी रैंकिंग 139 थी, बहुत अच्छी तो नहीं है बट खैर पिछले साल की तुलना में थोड़ी बेहतर है। अफगानिस्तान सबसे नीचे 146 रैंक पे है। बात करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क के बारे में, जो इस रिपोर्ट को तैयार करते हैं। एसडीएसएन 2012 में इसको लॉन्च किया गया। ये साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्टीज के जरिए जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको संज्ञान में लेकर उसे प्रमोट करते हैं और रिपोर्ट अपनी तैयार करते हैं। इसे यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल के ऑस्पीस में, उनके ही संज्ञान में स्टैब्लिश किया गया था। एसडीएसएन यानी कि solution sustainable development solution network और बर्टल्समैन स्टिफ्टुंग, ये दोनों मिलकर एक annual sustainable development goal index और डैशबोर्ड ग्लोबल रिपोर्ट भी तैयार कर रहे हैं या लॉन्च करते हैं 2016 से ही। जैसे कि मैं बात कर रहा था, रिपोर्ट्स एंड ऑल पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 2019 में ये प्रश्न पूछा गया था, देखिए ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है? सीधा सा जवाब आपको बताना था। सी है आंसर, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। इससे समझ में आ गया कि रिपोर्ट्स एंड ऑल पे सीधा यही पूछ लेते हैं कि कौन रिलीज करता है, कौन पब्लिश करता है। तो आसान से सवाल बनते हैं, तैयार रहना चाहिए। हमारा next article Man Booker International Prize के बारे में है। इसके पहले कि कॉन्टेक्स्ट क्या है और मामला क्या है वो समझे। समझते हैं Man Booker International Prize Man Booker Prize से कैसे अलग है। एक होता है Man Booker Prize. Man Booker Prize के लिए जरूरी होता है कि जो भी किताब लिखी गई है वो इंग्लिश में लिखी गई हो, फर्दर उसे ब्रिटेन या फिर आयरलैंड में पब्लिश किया गया हो। ये दो क्राइटेरियाज फुलफिल होंगे तभी किसी बुक के लिए मैन बुकर प्राइज दिया जाएगा। अब देखिए, अगर कोई किताब इंग्लिश में नहीं लिखी गई है, उसका भले ही इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया गया हो, उसे मैन बुकर प्राइज के लिए नॉमिनेट नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर कोई एक ऐसी किताब है जो इंग्लिश में नहीं लिखी गई है, लेकिन उसका जो ट्रांसलेशन है वो किसी और ने इंग्लिश लैंग्वेज में कर दिया और उसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन को पब्लिश कर दिया गया ब्रिटेन या फिर आयरलैंड में, तो वो मैन बुकर प्राइज के लिए तो एलिजिबल नहीं होता, लेकिन वो एलिजिबल हो जाता है मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज के लिए। ओरिजिनली वो इंग्लिश में नहीं है, लेकिन इंग्लिश में ट्रांसलेट हुई है और पब्लिश हुई है ब्रिटेन या आयरलैंड में। तो यहां पे हम बात कर रहे हैं मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज की। अब यहां पे जो मैन बुकर प्राइज होता है उसमें तो ऑथर का किताब को इंग्लिश में लिखना जरूरी है, तो केवल ऑथर को प्राइज मिलता है। लेकिन यहां पे दो लोगों को प्राइज मिलता है, जो प्राइज मनी होती है वो डिवाइड हो जाती है, एक उस ऑथर को जिसने उस किताब को लिखा है और दूसरा उसको जिसने उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है। तो हमारा मामला कौन सा है? मैन बुकर प्राइज का नहीं है जो सिर्फ इंग्लिश की किताबों के लिए दिया जाता है। हम बात कर रहे हैं मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज की, जो किसी अन्य लैंग्वेज में लिखी गई किताब को अगर इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया जाए तो भी दे दिया जाता है। तो दिल्ली बेस्ड राइटर है गीतांजलि श्री, 2019 का उनका एक नॉवेल है रेत समाधि, वो पहली हिंदी वर्क ऑफ फिक्शन बन चुका है तेरह बुक्स में जिनको अभी नॉमिनेट किया गया है मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज के लिए। इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया था पेंटर, राइटर और ट्रांसलेटर डेजी रॉकवेल के द्वारा। जब ट्रांसलेट करने के बाद उन्होंने टाइटल दिया था that was tomb of sand. तो मतलब ये प्राइज अगर मिलता है, अभी तो खैर नॉमिनेशन हुआ है, तो दो लोगों को मिलेगा।
इंटरनेशनल जो मैन बुकर प्राइज है उसमें दो लोगों को ही प्राइज मिलता है। तो मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज जो है, बुकर इससे साफ है कि ये किताब के लिए मिलता है। ये इंटरनेशनल लिटरेरी अवार्ड है जो यूके देता है, होस्ट यूके ही करता है। जनवरी जून 2004 में इसे अनाउंस किया गया, 2005 से इस प्राइज को दिया जा रहा है। जो ऑर्गेनाइजेशन में इन्वॉल्व हैं उनमें शामिल है मैन ग्रुप। मैन ग्रुप इसे स्पॉन्सर करता है। 2005 से 2015 के बीच में यह प्राइज दो साल में एक बार दिया जाता था, बट अभी इसे हर साल दिया जाता है। 2016 से इसे एनुअल बना दिया गया है। पचास हजार यूरो का प्राइज होता है, जिसे दो लोगों के बीच में डिवाइड कर दिया जाता है, वो जिसने लिखा और दूसरा वो जिसने इसको ट्रांसलेट किया। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पार तापी नर्मदा लिंक प्रोजेक्ट के बारे में है। जो ट्राइबल एरिया के लोग हैं, ट्राइबल्स जो हैं गुजरात के, वो एक पब्लिक मीटिंग करने वाले हैं कपरदा, जो कि वलसाड डिस्ट्रिक्ट में है। वहां पर इस पार तापी नर्मदा लिंक प्रोजेक्ट के अगेंस्ट में वो नहीं चाहते कि ये रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट रन किया जाए। कारण ये है कि इससे कई सारे गांव डूब जाएंगे। सरकार वादा तो कर रही है कि हम रिहेबिलिटेशन करेंगे, लेकिन उनका ये आर्गुमेंट है कि अभी तक जितने और प्रोजेक्ट्स रन किए गए हैं उनका ही रिहेबिलिटेशन नहीं हुआ है और ट्राइबल्स को दर दर भटकना पड़ जाता है, उनकी जमीनें उनसे छीन ली जाती हैं। इन दैट केस अगर ये नया जो प्रोजेक्ट है उसे लॉन्च कर भी दिया जाता है तो उनका रिहेबिलिटेशन हो नहीं पाएगा। अब आप यहां पर देखिए, ये नर्मदा नदी है, ठीक है, ये है तापी नदी, ये नर्मदा है, ये तापी है, और यहां नीचे आइए, ये है पार नदी, जहां मार्क कर रहा हूं ये देखिएगा, ये पार नदी है। ये जो लाइन आपको दिख रही है ये इन तीनों को कनेक्ट कर रही है। ये नर्मदा से निकलते हुए आएगी तापी में और तापी से फिर ये आएगी यहाँ पे पार नदी में। तो इन तीनों को ये कनेक्ट कर देंगे और इसके बीच में बनाए जाएंगे कई सारे डैम्स। ये डैम है, ये जो नाम दिए गए हैं ये सारे डैम्स के नाम है जो इन बिटवीन बनाए जाएंगे। इससे नर्मदा और तापी के, तापी का जो पानी है उसे सौराष्ट्र के और कच्छ के रीजन में लेकर आएंगे, जो ड्राई एरिया है जहां पे पानी की कमी होती है। 1990 में नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान आया था। Former union ministry of irrigation और सेंट्रल वाटर कमीशन ने यह प्लान बनाया था कि हम रिवर्स को लिंक करेंगे। लिंक करने का बेसिक ऑब्जेक्टिव यही होता है, वो नदियां जिनमें साल भर पानी होता है उनसे हम उस जगह पे पानी लेकर जाएं जहां पानी नहीं होता है, क्योंकि आप पानी का ट्रांसफर नहीं भी करोगे तो वो समंदर में जाएगा। इसी उद्देश्य से रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था। तो इंटरलिंकिंग पार तापी और नर्मदा नदी की जो है, जो तीन नदियां आपस में लिंक की जा रही हैं, इससे पानी को डाइवर्ट किया जाएगा सौराष्ट्र और कच्छ रीजन में इरिगेशन पर्पज से। तीन नदियां इन्वॉल्व हैं। पहली तो पार है जो कि नासिक महाराष्ट्र में ओरिजिनेट होती है और वलसाड डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरती है। दूसरी है तापी। तापी जो है वो सापुतारा से ओरिजिनेट होती है और महाराष्ट्र से फ्लो करते हुए गुजरात के सूरत से जाती है। तीसरी है नर्मदा, ये ओरिजिनेट होती है मध्य प्रदेश में और महाराष्ट्र से होते हुए जो भरूच और नर्मदा डिस्ट्रिक्ट है गुजरात का, वहां से होकर गुजरती है। इसमें बेसिकली सात डैम्स बनाए जाने हैं जिनमें शामिल हैं झेरी, मोहन कवचली, पैखेत, इसके अलावा चिस्मांडवा, चिक्कार, दाबदर और किलवान। तीन बांध भी बनाए जाएंगे, ये तीन बांध हैं, ठीक है। फर्दर एक पांच किलोमीटर की टनल होगी और एक आधे किलोमीटर की टनल होगी, ठीक है। तो ये तो दो टनल्स भी बनाई जाएंगी। लिंकिंग के लिए बनाने पड़ते हैं कनाल्स, तो एक 395 किलोमीटर का कनाल बनेगा जिसमें 205 किलोमीटर ये पार तापी पोर्शन को कवर करेगा, मतलब ये ये तापी से पार का जो ये पूरा कनाल है ये 205 किलोमीटर का है, ठीक है। इसके बाद नर्मदा और तापी के बीच का जो कनाल है वो 190 किलोमीटर का है। छह पावर हाउस भी बनेंगे। झेरी डैम जो है वो केवल मात्र महाराष्ट्र नासिक में है, बाकी के जो है वो आपको गुजरात, साउथ गुजरात में मिलेंगे। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो आसानी साइक्लोन के बारे में है। ये पहला साइक्लोन है इस साल का जो भी अब बंगाल में ओरिजिनेट हुआ है। इसका इफेक्ट देखने को मिलेगा उम्मीदतन, जैसा कि हमें खतरा महसूस हो रहा है अंडमान निकोबार आइलैंड्स पे। लो प्रेशर एरिया डेवलप हो गया है, इंटेंसिफाई हो रहा है ये साइक्लोन। ये साइक्लोन है इसे श्रीलंका ने ये नाम दिया है आसानी। ये लो प्रेशर एरिया इंटेंसिफाई होते हुए अंडमान निकोबार आइलैंड को हिट कर सकता है, इसीलिए वहां पर जो नेशनल डिजास्टर रिलीफ फोर्सेस है उनको लगा दिया गया है और जो सिक्योरिटी फोर्सेस है उनको भी अलर्ट पे रखा गया है कि कोई दिक्कत आती है तो आप उसके लिए तैयार रहिए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पोश एक्ट के बारे में है। केरला के हाई कोर्ट ने अभी जो फिल्म इंडस्ट्री है उनसे ये कहा है कि आप ज्वाइंट कमेटी कंस्टिट्यूट करिए ताकि वुमेन का सेक्सुअल हरासमेंट हम रोक सकें और जो sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act 2013 है उसे अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाए। इसे शॉर्ट में पोस्ट कहा जाता है, prevention of sexual harassment act, POSH act. देखिए 1997 में विशाखा गाइडलाइंस जारी करी थी सुप्रीम कोर्ट ने। वुमेन ऑर्गेनाइजेशन ने केस किया था कि वर्क प्लेस पे वुमेन का हैरेसमेंट होता है, जिसमें शामिल थी विशाखा। उन्हीं के नाम पर विशाखा गाइडलाइंस को सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया जो लीगली बाइंडिंग था, सभी को इसको फॉलो करना था, जिसके जरिए न केवल सेक्सुअल हैरेसमेंट को डिफाइन किया गया बल्कि तीन ऑब्लिगेशंस भी इंस्टीट्यूशंस के ऊपर लगाए गए कि वो सेक्सुअल हैरेसमेंट को प्रोहिबिट करेंगे, प्रिवेंट करेंगे और अगर ऐसा होता है तो उसे रिड्रेस भी करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट किया कि एक कंप्लेंट कमेटी बनाई जानी चाहिए सेक्सुअल हैरेसमेंट के मामले में ताकि वुमेन वर्क प्लेस पे सेफ फील करें। 2013 का जो एक्ट था उसने इन गाइडलाइंस को और विस्तृत बना दिया और हमारे सामने आया 2013 का sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act, जिसे शॉर्ट में पोस्ट एक्ट भी कहा जाता है। यहां पर डिफाइन किया गया है कि सेक्सुअल हैरेसमेंट का मतलब क्या होता है। सेक्सुअल हैरेसमेंट का मतलब होता है कोई भी ऐसा एक्ट, एनी वन और मोर, जिसमें महिलाओं के लिए कोई अनवेलकम्ड एक्ट हो या फिर बिहेवियर हो जो या तो डायरेक्टली कमिट किया गया हो या इंप्लीकेशन के फॉर्म में आ गया हो, जिसमें शामिल हो सकता है फिजिकल कॉन्टैक्ट, कोई physical advance advancement, sexual coloured sexually coloured कोई रिमार्क, पोर्नोग्राफी दिखाना, किसी भी सेक्सुअल फेवर की डिमांड या रिक्वेस्ट करना, या किसी प्रकार का अनवेलकम्ड फिजिकल, वर्बल या फिर नॉन वर्बल कंडक्ट जो सेक्सुअल नेचर का हो, उसे एक्सप्लॉयटेशन की श्रेणी में डाला जाएगा और पनिशमेंट के प्रावधान होंगे।
क्या प्रोविजंस हैं? प्रॉपर प्रोसीजर दिया गया है कि कैसे कंप्लेन होगी, कैसे इंक्वायरी होगी और क्या एक्शन लिया जाएगा। मैंडेट किया गया है कि एम्प्लॉयर को कंस्टिट्यूट करना होगा एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी किसी भी ऐसे ऑफिस में जहां पे 10 या उससे ज्यादा एम्प्लॉइज वर्क करते हों। यहां पे प्रोसीजर भी बताया गया है और डिफाइन भी किया गया है कि सेक्सुअल हैरेसमेंट का मतलब क्या होता है। कोई महिला जो किसी भी एज की हो, अगर वो ये आरोप लगाती है कि उसके, उसने सेक्सुअल हैरेसमेंट फेस किया है, तो उसके पास ये अधिकार होगा कि उसे रिड्रेसल मिले। इसमें वर्किंग और विजिटिंग दोनों प्रकार की महिलाएं शामिल होंगी। ऐसा नहीं कि कोई वर्क कर रहा है तो ही वो इस एक्ट के एम्बिट में आएगा। किसी महिला ने उस वर्क प्लेस को विजिट किया है और फिर उसने हैरेसमेंट फेस किया है तो वहां पर भी ये एक्ट एप्लीकेबल हो जाएगा। उम्मीद करते हैं पोस्ट एक्ट आपने अच्छे से समझा। चलिए स्कीम के सेगमेंट पे चलते हैं। Ministry of food processing and industries पे बात कर रहे हैं। तीन स्कीम हमने कवर करी है, दो और कवर करते हैं। छोटी छोटी स्कीम्स हैं इसलिए दो कर लेते हैं। निवेश बंधु और scheme of cold chain validation and preservation infrastructure. Nivesh Bandhu, जैसे फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को लेकर सरकार बड़ी अवेयर है। वो चाहते हैं कि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री बढ़िया से डेवलप हो ताकि किसानों का अनाज और फल सब्जियां बचे रहें, उनको प्रोसेस करके उन्हें अच्छे दाम दिए जा सकें। जरूरी है कि इसमें इन्वेस्टमेंट हो, लेकिन इन्वेस्टर्स को कैसे पता चले कि उन्हें कहां और कैसे इन्वेस्ट करना है। उनकी मदद के लिए सरकार ने जारी किया निवेश बंधु पोर्टल। ये काइंड ऑफ पोर्टल है जिसे 2017 में लॉन्च किया गया था। इससे इन्वेस्टर्स को काफी अच्छी जानकारी मिल जाती है कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की कौन सी ऐसी पॉलिसीज हैं जिसके जरिए वो एक ईजी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कौन से ऐसे क्लस्टर्स हैं जहां पर इन्वेस्टमेंट उनके लिए फायदेमंद होगा, जहां वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वहां कैसा इंफ्रा अवेलेबल है, और कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं फूड प्रोसेसिंग में, कौन से ऐसे जोन्स हैं जहां उन्हें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो वो एक प्रायर इन्फॉर्म्ड इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं निवेश बंधु पोर्टल की मदद से। नेक्स्ट स्कीम है scheme of cold chain validation and preservation infrastructure. नाम से स्पष्ट है ये स्कीम किस लिए है। देखिए, इसमें फार्म गेट टू कंज्यूमर तक का एक जो पूरा आर्किटेक्चर होता है, एक पूरा I will say infrastructure होता है, उसके डेवलपमेंट को लेकर ये स्कीम है, जिसमें शामिल होते हैं प्रोसेसिंग सेंटर्स जहां पे अनाज फल सब्जियों को प्रोसेस किया जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन हब जहां से ये फूड प्रोसेसिंग सेंटर्स तक पहुंचते हैं, mobile pre cooling vans, refrigerated trucks, irrigation facility जिनसे किसी भी फल या सब्जी को लंबे समय तक स्टोर किया जा सके। इंटीग्रेटेड कोल्ड चेन प्रोजेक्ट इसका हिस्सा है जहां पर कोल्ड चेन्स बनाए जाएंगे। Corporations, companies, cooperative, self help group, farm producer organisations और एनजीओ की मदद से, जहां पर किसानों का अनाज फल सब्जियां सुरक्षित रह सकें। रिवीजन करते हैं। किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल यूएसए ने बनाई है, गलत है, रशिया ने बनाई है, इतना तो याद रहेगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क, इसे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी जनरल के ऑस्पिस में, ऑस्पाइस में डेवलप किया गया, दैट्स ट्रू. पार रिवर ये मध्य प्रदेश में ओरिजिनेट होती है, गलत है, मध्य प्रदेश में ओरिजिनेट होती है नर्मदा नदी। अभी इसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे थे, लेट मी टेल यू, यहां पर देखिए हमने डिस्कशन किया था कि कौन सी नदी कहां से ओरिजिनेट होती है, तो पार नासिक से ओरिजिनेट होती है और नर्मदा ओरिजिनेट होती है मध्य प्रदेश से। तो ये वाला स्टेटमेंट स्विच किया गया है ताकि आप गलती करें, बट आप नहीं करेंगे, ये गलत है। पोश एक्ट, यहाँ पे हर एम्प्लॉयर को एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी बनानी होती है जहां पे 10 या उससे ज्यादा एम्प्लॉय काम कर रहे हों, ये सही है। उम्मीद करते हैं आज का सेशन आपको मजेदार लगा और काम का भी लगा। ये सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। So that's all for now, thank you very much.